Hello everyone, welcome to class number 21 of the chapter IT applications. तो आज हम पढ़ेंगे और एक तरह के टॉपिक के बारे में। आज का हमारा टॉपिक है DDLC. ये DDLC क्या है पहले जानते हैं। DDLC, DDLC का फुल फॉर्म। DDLC का फुल फॉर्म है database development life cycle. Okay, तो DDLC, DDLC का फुल फॉर्म क्या है? Database development life cycle. तो ये डाटाबेस डेवलपमेंट लाइफ साइकिल क्या है, डाटाबेस डेवलपमेंट लाइफ साइकिल हम क्यों यूज करते हैं, आज हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में। जैसे कि सपोज हम कोई ग्राफिकल एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं जहां पे हमें डाटाबेस की जरूरत है, या फिर हमें कोई डाटाबेस प्रोजेक्ट बनाना है। तो अगर हम एक डाटाबेस प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो वहां पे डायरेक्टली तो हम डाटाबेस नहीं बना सकते। जैसे कि सपोज आपको एक घर बनाना है तो डायरेक्टली तो आपका एक घर नहीं बन जाएगा। पहले आपको घर बनाने के लिए प्लानिंग करना होता है। प्लानिंग करने के बाद क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं उनको एनालिसिस करना होता है। रिक्वायरमेंट क्या-क्या है एनालिसिस करने के बाद फिर उसका एक डिजाइन बनाना होता है। डिजाइन बनाने के बाद फिर आपको उसको कोई कंट्रैक्टर को देना होता है घर बनाने के लिए। बनाने के बाद उसका मतलब जैसे कि टेस्टिंग होता है कि घर सही से बना है कि नहीं, जैसे हमने बोला था। फिर उसका मेंटेनेंस होता है। ऐसे बहुत सारे series of steps, series of processes होते हैं एक घर बनाने के लिए। वैसे ही अगर हमें एक डाटाबेस बनाना है तो डाटाबेस भी तो हम डायरेक्टली नहीं बना सकते। डाटाबेस बनाने के भी कुछ सीरीज ऑफ स्टेप्स होंगे या फिर कुछ सीरीज ऑफ प्रोसेसेस होंगे, जिसके द्वारा हम process by process, step by step हम क्या कर सकते हैं, डाटाबेस को डेवलप कर सकते हैं या फिर एक डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप कर सकते हैं। ओके, वही सीरीज ऑफ स्टेप्स को यूज करके जो हम डाटाबेस डेवलप करते हैं उन्हीं सीरीज ऑफ स्टेप्स को हम बोलते हैं database development life cycle. Okay, A database is going through a series of changes during its cycle of development. अगर हमें एक डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करना है तो उस डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए हम जो सीरीज ऑफ स्टेप्स यूज करते हैं उन्हीं सीरीज ऑफ स्टेप्स को हम क्या बोलते हैं, DDLC, database development life cycle. एक डाटाबेस को डेवलप करने के लिए हम जो साइकिल या फिर जो स्टेप्स यूज करते हैं उन्हीं स्टेप्स को हम क्या बोलते हैं, DDLC. DDLC is a process or is a cycling process of developing a particular database project. एक database project को डेवलप करने के लिए हम जो साइक्लिंग प्रोसेस यूज करते हैं उस प्रोसेस को हम बोलते हैं DDLC. ओके, समझ आ गया DDLC क्या है? तो DDLC मतलब डाटाबेस डेवलपमेंट लाइफ साइकिल, जबकि हम यूज करते हैं एक डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए, और डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए DDLC जबकि डिफरेंट टाइप ऑफ स्टेप्स को फॉलो करता है एक डाटाबेस को डेवलप करने के लिए, तो वो सारे स्टेप्स क्या हैं? Database planning, requirement analysis, database design, selection of DBMS, implementation and testing, then operational maintenance. Okay, जैसे कि अगर आपको एक घर बनाना है तो पहले आपको प्लानिंग करना होता है, फिर क्या-क्या चाहिए उसको रिक्वायरमेंट का एनालिसिस करना होता है, फिर घर का एक डिजाइनिंग बनाना होता है, डायग्रामेटिक डिजाइनिंग डिजाइनिंग बनाने के बाद फिर उसको कॉन्ट्रैक्टर को आपको प्रोवाइड करना होता है। कॉन्ट्रैक्टर उसको बनाने के बाद फिर आपको वहाँ पे चेक करना है कि घर पे हर जगह पे जैसे हम चाहते थे वैसे बनाया हुआ है ही नहीं। फिर हम वहाँ पे रहने जाते हैं, रहने के बाद वहाँ पे अगर कुछ मेंटेनेंस करना होता है तो मेंटेनेंस भी करते हैं। तो ये सारे स्टेप्स हैं एक घर को बना के उसको प्रॉपर वे में मेंटेन करके रखने के लिए। वैसे ही अगर हमें कोई डाटाबेस चाहिए या फिर कोई डाटाबेस प्रोजेक्ट अगर हम बना रहे हैं तो उसका भी कुछ स्टेप्स हैं उस डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए। उन्हीं सीरीज ऑफ स्टेप्स को हम बोलते हैं DDLC या फिर डाटाबेस डेवलपमेंट लाइफ साइकिल। तो उसी DDLC में हम different type of steps follow करते हैं एक डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए। जैसे कि पहले हम प्लानिंग करते हैं डाटाबेस को बनाने के लिए, ओके, कि किस तरह का हमें डाटाबेस चाहिए, उस पर्टिकुलर डाटाबेस को हम बनाने के लिए हमें कितना पैसा लगेगा, पहले प्लानिंग किया जाता है। प्लानिंग करने के बाद उस पर्टिकुलर डाटाबेस के लिए हमें जो जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं, सारे रिक्वायरमेंट को हम एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस करने के बाद उस डाटाबेस का एक डिजाइनिंग बनाते हैं। डिजाइनिंग बनाने के बाद फिर हम डीबीएमएस सॉफ्टवेयर यूज, अ, सिलेक्ट करके क्या करते हैं, उसके लिए प्रोग्राम लिख के डाटाबेस डिजाइन करते हैं, डाटाबेस बनाते हैं। डाटाबेस को बनाने के बाद उसी डाटाबेस को हम इंप्लीमेंट करते हैं उस पर्टिकुलर कस्टमर के कंप्यूटर में, जिस कस्टमर ने हमें उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए बोला था। उसके कंप्यूटर में इंप्लीमेंट करने के बाद, इंस्टॉल करने के बाद उस डाटाबेस प्रोजेक्ट को हम टेस्ट करते हैं कि सही से काम कर रहा है कि नहीं। टेस्ट करने के बाद फिर हम क्या करते हैं, अगर सही से काम कर रहा है उसको हम प्रोवाइड करते हैं कस्टमर को यूज करने के लिए। और उसके बाद अगर बीच-बीच में कभी भी मेंटेनेंस की जरूरत पड़ती है कि सपोज डाटाबेस प्रोजेक्ट प्रॉपर्ली काम नहीं कर रहा बीच में कभी, तो वहां पे मेंटेनेंस की जरूरत पड़ती है, तो वहां पे मेंटेनेंस हम करते हैं नेक्स्ट फेज में। तो ये कुछ डिफरेंट स्टेप्स हैं जिन स्टेप्स को हम फॉलो करते हैं एक डाटाबेस प्रोजेक्ट को बना के उसको मेंटेन करके रखने के लिए। ओके, और इन्हीं स्टेप्स को ही हम बोलते हैं क्या, इन्हीं स्टेप्स को हम बोलते हैं DDLC या फिर database development life cycle. Okay, तो जबकि हम एक database development life cycle use करके एक डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करते हैं और वहां पे DDLC में या फिर डाटाबेस डेवलपमेंट लाइफ साइकिल में हम मोर देन वन स्टेप्स को यूज करते हैं एक डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए, तो वहां पे जितने भी स्टेप्स हम यूज करते हैं सारे स्टेप्स को हम वन बाय वन, एक स्टेप कंप्लीट होने के बाद ही हम नेक्स्ट स्टेप में आएंगे। जैसे कि अगर आप कोई घर बना रहे हो, ओके, तो आप ऐसा तो नहीं कर सकते पहले आप घर बना लो उसके बाद उसका डिजाइन करोगे आप कैसे घर बनाना चाहते हो, ऐसा होता है क्या? नहीं होता है। पहले आप क्या करो, प्लानिंग करो, प्लानिंग करने के बाद क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं उसको एनालिसिस करो, फिर उसका डिजाइन करो, फिर घर बनाओ। एक सीक्वेंशियल स्टेप होता है उसका कि इस स्टेप के बाद इस स्टेप को ही हमें करना है, तब जाके हमारा घर प्रॉपरली बन पाएगा। वैसे ही जब भी हम एक डाटाबेस प्रोजेक्ट बनाते हैं तो जहां पे कि हम multiple number of steps use करते हैं डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए, तो जिस स्टेप के बाद जिस स्टेप है उसी स्टेप के बाद उसी स्टेप को ही हमें परफॉर्म करना है, तब जाके हमारा डाटाबेस प्रोजेक्ट प्रॉपरली बन पाएगा। ओके, वही लिखा है।
In DDLC, the series of steps are used one after another to develop a database project. एक डाटाबेस प्रोजेक्ट बनाने के लिए हम DDLC के ये सीरीज ऑफ स्टेप्स को हम क्या करते हैं, एक के बाद एक करके one by one sequentially use करते हैं डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए। तो जबकि हम डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करने के लिए ये सारे स्टेप्स को sequentially one after another use करते हैं, पहले फर्स्ट स्टेप होगा, फिर सेकंड स्टेप होगा, फिर थर्ड स्टेप होगा, फिर फोर्थ स्टेप होगा। तो स्टेप बाय स्टेप जबकि हम क्या करते हैं, सारे स्टेप्स को फॉलो करके डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करते हैं। तो ये DDLC प्रोसेस में जबकि हम स्टेप बाय स्टेप सारे प्रोसेस को परफॉर्म करते हैं तो इसको इसीलिए हम वाटरफॉल मॉडल भी बोलते हैं। वाटरफॉल मॉडल क्यों बोलते हैं? क्योंकि यहाँ पे अभी आप डायग्राम देख सकते हो कि जब भी हम एक डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करते हैं तो sequentially one by one step follow करके हम क्या करते हैं, one by one step follow करके हम यहाँ पे डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करते हैं। तो वन बाय वन स्टेप जो हम फॉलो करते हैं वो वन बाय वन स्टेप जो हम फॉलो करते हैं, तो यहाँ पे इसको हमने इस DDLC को किस हिसाब से रिप्रेजेंट किया है, एक वाटरफॉल के हिसाब से। वाटरफॉल मतलब जैसे कि एक झरने में पानी कैसे होता है, ऊपर से नीचे गिरते गिरते आता है, पूरा वैसे ही एक मॉडल हमने यहाँ पे बनाया है कि किसका, डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करने का। तो डाटाबेस प्रोजेक्ट को अगर हम डेवलप करते हैं इस मॉडल को यूज करके, तो इस मॉडल को हम बोलते हैं वाटरफॉल मॉडल, क्योंकि ये दिखने में कैसा है, वाटरफॉल जैसा है। कि वाटरफॉल में कैसा होता है, ऊपर से पानी step by step step by step नीचे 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 आता रहता है। वैसे ही यहाँ पे भी हम क्या कर रहे हैं, डाटाबेस प्रोजेक्ट को step by step step by step ऊपर से नीचे तक डेवलप करके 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 आ रहे हैं। ओके, और पूरा नीचे जब पहुंच जाएंगे तब हमारा डाटाबेस प्रोजेक्ट क्या होगा, तब हमारा डाटाबेस प्रोजेक्ट पूरा कंप्लीटली बन चुका होगा। ओके, सो फर्स्ट स्टेप हमारा क्या है, डाटाबेस प्लानिंग। पहले हम प्लानिंग करेंगे, एक डाटाबेस जब हम बनाएंगे तो पहले प्लानिंग करेंगे। जैसे कि घर अगर आपको बनाना है तो पहले आप प्लान किए होगे घर बनाना है, तब जाके आप प्लानिंग, तब आप क्या करोगे, घर बनाओगे। तो पहले हम क्या करते हैं, प्लानिंग करते हैं डाटाबेस बनाने का, जैसे घर बनाने का प्लानिंग करते हैं। उसके बाद एक डाटाबेस बनाने के लिए हमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, जैसे घर बनाने के लिए हमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, कितने पैसे चाहिए, कितने दिन में घर बन सकता है, कितना टाइम लगेगा, ये सारे रिक्वायरमेंट्स हैं। ये सारे रिक्वायरमेंट्स को हम एनालिसिस करते हैं कि क्या-क्या रिक्वायरमेंट है हमें। उसको एनालिसिस करने के बाद फिर हम उसका एक डिजाइन बनाते हैं। डिजाइन बनाने के बाद उसके बाद हम कॉन्ट्रैक्टर को प्रोवाइड करते हैं उस डिजाइन को हमारा घर बनाने के लिए। वो घर बनाता है मजदूरों को लेके। घर बनाने के बाद उस घर को हम चेक करते हैं कि घर सही से बना है कि नहीं। फिर हम वहां पे जाते हैं रहने, और रहने जब जाते हैं वहां पे घर में कहीं भी कुछ प्रॉब्लम हो सकता है तो उसको फिर हम रिपेयर करते हैं, मतलब उसका मेंटेनेंस करते हैं। और ये है हमारा टोटल प्रोसेस एक घर को बना के उसके प्रॉपर वे में उसको मेंटेन करके रखने के लिए। ओके, तो वैसे ही जब भी हम एक डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करते हैं तो डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करते वक्त भी हम वही सेम स्टेप्स को फॉलो करते हैं। पहले हम डाटाबेस डेवलप करने के लिए पहले प्लान करते हैं, प्लानिंग करने के बाद फिर हम क्या-क्या रिक्वायरमेंट है उसको एनालिसिस करते हैं।
एनालिसिस करने के बाद फिर उसका एक डिजाइनिंग बनाते हैं। डिजाइनिंग बनाने के बाद फिर हम डीबीएमएस, एक डाटाबेस बनाने के लिए हम क्या यूज करते हैं, डीबीएमएस सॉफ्टवेयर। तो एक डीबीएमएस सॉफ्टवेयर सिलेक्ट करते हैं उस पर्टिकुलर डाटाबेस को बनाने के लिए। डाटाबेस बनाने के बाद उसको जिस कस्टमर ने हमें उस पर्टिकुलर डाटाबेस को बनाने को बोला था, उस कस्टमर के कंप्यूटर में हम डाटाबेस को इंस्टॉल करके उसको टेस्ट करते हैं कि सही से काम कर रहा है कि नहीं। अगर सही से काम कर रहा है तो हम उसको यूजर को प्रोवाइड करते हैं यूज करने के लिए। और यूज करते वक्त अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करके उसको मेंटेन करके रखने के लिए हम फिर उसको क्या करते हैं, उसको मेंटेन करते हैं, उसमें जो भी चेंजेस जरूरत पड़ती है उसको चेंजेस करते हैं। तो ये है सीरीज ऑफ स्टेप्स जिसको हम फॉलो करते हैं एक डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करने के लिए। और इन्हीं सीरीज ऑफ स्टेप्स को हम बोलते हैं DDLC. और जबकि एक वाटरफॉल डिजाइन में है तो इसीलिए हम इसको वाटरफॉल मॉडल भी बोलते हैं। ओके, सो फर्स्ट स्टेप हमारा क्या है डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करने का, डाटाबेस प्लानिंग। तो डाटाबेस प्लानिंग फेज में हम क्या करते हैं, database planning stage begins when a customer request to develop a database project. कोई एक कस्टमर जाता है सॉफ्टवेयर कंपनी में, उसको एक डाटाबेस प्रोजेक्ट चाहिए। तो जब एक कस्टमर एक सॉफ्टवेयर कंपनी में जाता है और डाटाबेस प्रोजेक्ट बनाने को बोलता है वहां पे उस कंपनी में किसी भी एम्प्लॉय को, तो वहां से शुरू होता है डाटाबेस प्रोजेक्ट का प्लानिंग। ओके, तो पहले जाके कोई कस्टमर बोलेगा कि मुझे डाटाबेस एक चाहिए, डाटाबेस प्रोजेक्ट चाहिए, तब जाके ना वो प्लानिंग शुरू करेगा। ओके, तो प्लानिंग कब से शुरू होता है, जब एक कस्टमर जाके बोलता है कि उसको एक डाटाबेस प्रोजेक्ट चाहिए। ओके, तो जब हम प्लानिंग शुरू करते हैं, जब भी एक कस्टमर आता है हमारे पास कि उसको एक डाटाबेस प्रोजेक्ट चाहिए, तो सबसे पहले हम उसको क्या पूछते हैं कि उसको किस तरह का डाटाबेस चाहिए। ओके, उसको कितने प्राइस वाला डाटाबेस चाहिए, उसको कितने दिन में डाटाबेस चाहिए, वो सारा चीज इंफॉर्मेशन उससे कलेक्ट करते हैं हम। ओके, और डाटाबेस प्लानिंग में है हम वही करते हैं। डाटाबेस प्लानिंग में हम क्या करते हैं, कुछ सेट ऑफ एक्टिविटीज परफॉर्म करते हैं। It is a set of activities used to decide about the resources required during the development of database. जबकि एक कस्टमर हमारे पास आता है कि उसको एक डाटाबेस प्रोजेक्ट चाहिए, तो इस डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए हमें क्या-क्या रिसोर्सेज चाहिए, हमें कितना टाइम चाहिए, कितना पैसा चाहिए, उसको कितने प्राइस वाला प्रोडक्ट चाहिए। ओके, ये सारा इंफॉर्मेशन हम क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं डाटाबेस प्लानिंग फेज में। किससे, कस्टमर से, जिस कस्टमर को डाटाबेस प्रोजेक्ट चाहिए। ओके, तो क्या-क्या एक्टिविटी, क्या-क्या टास्क हम परफॉर्म करते हैं डाटाबेस प्लानिंग फेज में। Review and approve database project request. जो डाटाबेस प्रोजेक्ट के लिए हमें कस्टमर ने बोला, उस डाटाबेस प्रोजेक्ट को हम रिव्यू करते हैं कि वो जिस तरह का डाटाबेस प्रोजेक्ट बनाना चाहता है उसके लिए जो जो रिक्वायरमेंट है उससे हम कलेक्ट करते हैं। उसके बाद हम उसको अप्रूव करते हैं कि वो जिस तरह का प्रोजेक्ट बनाना चाहता है, जितने प्राइस में बनाना चाहता है, जितने दिन में वो बनाना चाहता है, उतने दिन में उतने प्राइस में उसको हम उस तरह का प्रोजेक्ट प्रोवाइड कर पाएंगे कि नहीं। ओके, ये करते हैं हम प्लानिंग फेज में first. Second, arrange the request according to priority. हम जो डाटाबेस प्रोजेक्ट बनाएंगे एक कस्टमर के लिए, वहां पे किस मतलब उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट में हमें किस चीज को ज्यादा प्रायोरिटी देना है, किस चीज को कम प्रायोरिटी देना है, उसको प्रॉपर वे में अरेंज करके रखते हैं डाटाबेस प्लानिंग फ़ेज़ में। उसके साथ साथ एलोकेट करते हैं रिसोर्सेस, जैसे कि कितना पैसा खर्चा होगा, कितने लोग इसके लिए चाहिए, कितना टाइम लगेगा प्रोजेक्ट के लिए, ये सारा चीज भी हम प्लानिंग करते हैं डाटाबेस प्लानिंग फ़ेज़ में। उसके बाद हम क्या करते हैं, मेकिंग ए टीम, एक टीम बनाते हैं उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए। तो ये सारे एक्टिविटीज हम परफॉर्म करते हैं डाटाबेस प्लानिंग फ़ेज़ में, जब भी हमें एक डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करना होता है तो। ओके, तो हमने कस्टमर के साथ इंटरेक्ट किया, कस्टमर से सारा इंफॉर्मेशन लिया, आ, उसको अप्रूव किया कि हाँ हम आपका प्रोजेक्ट बना लेंगे। यूजर से हमने कस्टमर से सारा बात किया कि इतना पैसा लगेगा, इतना दिन लगेगा, सारा क्लियर कर लिया। सारा क्लियर करने के बाद हमने एक टीम बना लिया और टीम बना के उस टीम को हमने वो प्रोजेक्ट वाला काम थमा लिया। तो ये हो गया हमारा प्लानिंग वाला फ़ेज़, जहाँ पे हम प्लानिंग करते हैं एक डाटाबेस प्रोजेक्ट बनाने के लिए। तो डाटाबेस प्रोजेक्ट को प्लान करने के बाद उसके बाद नेक्स्ट फ़ेज़ आता है रिक्वायरमेंट एनालिसिस। हमने यहाँ पे प्लानिंग तो कर लिया कि हमें डाटाबेस प्रोजेक्ट बनाना है, उसको हमने एक टीम को प्रोवाइड कर लिया। उस टीम में अभी हम क्या करेंगे, उस टीम में कुछ लोग, कुछ एम्प्लॉइज मिलके क्या करेंगे, जो जो भी रिक्वायरमेंट है उस डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए उसको एनालिसिस करेंगे। ओके, तो डाटाबेस प्लानिंग फ़ेज़ खत्म होने के बाद नेक्स्ट फ़ेज़ जो होता है वो है रिक्वायरमेंट एनालिसिस। हमने तो डाटाबेस प्लानिंग फ़ेज़ में प्लानिंग कर लिया क्या कैसे डाटाबेस बनाएँगे, क्या डाटाबेस बनाएँगे, कितना पैसा लगेगा, कितना लोग चाहिए, कितना टाइम लगेगा, और उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को हमने थमा लिया एक ग्रुप को। ओके, जिस ग्रुप में बहुत सारे एम्प्लॉइज हैं, तो वहाँ पे प्लानिंग करने के बाद अभी हमें क्या करना है, उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए हमें क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या क्या चाहिए हमें, वो सारे रिक्वायरमेंट्स को अभी हम एनालिसिस करेंगे नेक्स्ट फ़ेज़ में या फिर नेक्स्ट स्टेप में। ओके, तो जो लोग उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए क्या क्या चाहिए, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, उसको एनालिसिस करते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, एनालिस्ट। ओके, ए पर्सन और multiple number of persons are responsible for analysis of requirement for the database project. एक डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए हमें जो जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं वो सारे रिक्वायरमेंट्स को एनालिसिस करते हैं जो पर्सन्स, चाहे वो एक इंसान हो या फिर मोर देन पर्सन्स हो, जो भी पर्सन्स उन पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं उन सारे रिक्वायरमेंट्स को जो भी एम्प्लॉइज एनालिसिस करते हैं उन एम्प्लॉइज को हम क्या बोलते हैं, उन एम्प्लॉइज को या फिर उन पर्सन्स को हम बोलते हैं analyst. Those who analysis the requirement of a particular database project, those are known as analyst. जो भी एक पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट के लिए रिक्वायरमेंट्स हैं उसको एनालिसिस करते हैं जो पर्सन्स, उन पर्सन्स को हम बोलते हैं क्या, एनालिस्ट। ओके, तो यहाँ पे एनालिस्ट करते हैं क्या, एनालिस्ट एनालिसिस करते हैं वो सारे रिक्वायरमेंट्स को जो सारे रिक्वायरमेंट्स हमें हमारे डाटाबेस प्रोजेक्ट में चाहिए। मतलब वो डाटाबेस प्रोजेक्ट में कस्टमर को क्या-क्या जरूरी है, उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट में हमें प्रोग्राम के लिए क्या क्या चाहिए। ओके, ये सारा चीज हम क्या करते हैं, एनालिसिस करते हैं। और एनालिसिस करने के बाद, एनालिसिस करता कौन है, एनालिस्ट। एनालिस्ट एनालिसिस करने के बाद उसको स्पेसिफाई करता है एक डॉक्यूमेंट में। ओके, एक डॉक्यूमेंट फाइल बनाता है कि क्या क्या चाहिए उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए, और जिस डॉक्यूमेंट फाइल में सारे रिक्वायरमेंट को रिप्रेजेंट करता है उस डॉक्यूमेंट को हम क्या बोलते हैं, एसआरएस डॉक्यूमेंट। एसआरएस का फुल फॉर्म क्या है, सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट एंड स्पेसिफिकेशन। एक सॉफ्टवेयर को या फिर एक डाटाबेस प्रोजेक्ट वाला सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए हमें क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं उसको स्पेसिफाई करता है जिस डॉक्यूमेंट में एक एनालिस्ट, उस डॉक्यूमेंट को हम बोलते हैं एसआरएस डॉक्यूमेंट। तो सेकंड फेज में हमने क्या किया, फर्स्ट फेज में हमने डाटाबेस प्लानिंग करने के बाद सेकंड फेज में हमने एनालिसिस किया वो सारे रिक्वायरमेंट्स के बारे में, जो जो सारे रिक्वायरमेंट्स हैं जरूरी हैं हमारे डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए, और सारे रिक्वायरमेंट्स को हमने स्पेसिफाई किया एक डॉक्यूमेंट में, जिस डॉक्यूमेंट को हम बोलते हैं एसआरएस डॉक्यूमेंट। और यहाँ पे सारा चीज एनालिसिस कि, किसने किया, सारे रिक्वायरमेंट्स जो भी हैं एक डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए, सारे रिक्वायरमेंट को एनालिसिस जिसने किया उन एम्प्लॉइज को हम बोलते हैं एनालिस्ट। तो एनालिस्ट क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करने के लिए जितने भी रिक्वायरमेंट्स हैं सारे रिक्वायरमेंट को एनालिसिस करता है और एनालिसिस करके उसको रिप्रेजेंट करते हैं एक डॉक्यूमेंट फाइल में, जिस डॉक्यूमेंट फाइल को हम बोलते हैं एसआरएस डॉक्यूमेंट फाइल। ओके, तो सेकंड फेज हमारा खत्म हो गया। क्या क्या रिक्वायरमेंट्स थे हमें डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करने के लिए, सारा हमने रिक्वायरमेंट को एनालिसिस करके उसको एक डॉक्यूमेंट फाइल में रिप्रेजेंट कर लिया, जिस डॉक्यूमेंट फाइल को हम बोलते हैं एसआरएस डॉक्यूमेंट। तो रिक्वायरमेंट सारे एनालिसिस करने के बाद अभी हम क्या करेंगे, नेक्स्ट फेज में आएंगे। नेक्स्ट फेज हमारा क्या है कि जो जो हमें चाहिए था सारे रिक्वायरमेंट्स क्या क्या हैं सब सब कुछ हमने कलेक्ट कर लिया, उसको हमने एक डॉक्यूमेंट फाइल में रिप्रेजेंट कर लिया। अभी हम क्या करेंगे, अभी हम एक डिजाइनिंग बनाएंगे डाटाबेस का। ओके, कि हमें जो जो चाहिए तो हमने उसको कलेक्ट कर लिया, अभी हम उसका एक डिजाइनिंग बनाएंगे। डिजाइनिंग क्यों बनाना है कि उस पर्टिकुलर डाटाबेस में हम जो भी different type of task, different type of transactions, different type of operations perform करेंगे, तो किस ऑपरेशंस को लिंक हम किस ऑपरेशन के साथ करेंगे, किस ऑपरेशन के बाद किस ऑपरेशन को परफॉर्म करना है। ओके, जैसे कि सपोज अगर आपको एक घर बनाना है तो आपने पहले क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं घर बनाने का सारा आपने एनालिसिस कर लिया, एक लिस्ट बना लिया आपने कि ये सारा चीज हमें चाहिए। उसका एक लिस्ट बना लेने के बाद फिर आपने क्या किया, उसका एक आपने घर का एक डायग्राम बनाया कि आपको कितने कमरे चाहिए, कहाँ पे किस तरह का कमरा चाहिए, आपने उसका एक डायग्राम बनाया, उसका एक डिजाइन बनाया। वैसे ही एक डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए जितने भी सारे रिक्वायरमेंट्स थे, सारे रिक्वायरमेंट को हमने एक डॉक्यूमेंट फॉर्म में रिप्रेजेंट किया।
डॉक्यूमेंट के फॉर्म में रिप्रेजेंट करने के बाद वो सारे रिक्वायरमेंट्स को लेके हमने क्या किया, एक स्ट्रक्चर बनाया, डायग्राम बनाया, किसका, डाटाबेस का, उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट का, कि उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट जो हम बना रहे हैं वहाँ पे ट्रांजैक्शन कैसे होगा, किस ट्रांजैक्शन के बाद किस ट्रांजैक्शन को हम करेंगे। तो ये सारा चीज हम क्या करते हैं, एक डायग्रामेटिक वे में रिप्रेजेंट करते हैं जिस फेज में या फिर जिस स्टेप में, उस स्टेप या फिर उस फेज को हम बोलते हैं डाटाबेस डिजाइनिंग फेज। ओके, जो कि रिक्वायरमेंट एनालिसिस फेज के बाद आता है। इस फेज में हम क्या करते हैं, this phase is used to design a conceptual structure. मतलब यहाँ पे हम क्या करते हैं, कॉन्सेप्चुअली एक स्ट्रक्चर बनाते हैं, जिस स्ट्रक्चर में हम डिस्क्राइब करते हैं कि हमारा डाटाबेस एक्चुअल में कैसा काम करना चाहिए। मतलब किस ऑपरेशन के बाद किस ऑपरेशन को हम परफॉर्म करना चाहते हैं, किस ऑपरेशन से पहले किस ऑपरेशन को परफॉर्म करना चाहते हैं, हमारा ट्रांजेक्शन एक डाटाबेस के अंदर कैसे होना चाहिए, उस पर्टिकुलर टोटल स्ट्रक्चर को कॉन्सेप्चुअली हम डायग्रामेटिकली जो रिप्रेजेंट करते हैं जिस फेज में, उस फेज को हम बोलते हैं डाटाबेस डिजाइनिंग फेज। जिस फेज में हम क्या करते हैं, एक डाटाबेस का डिजाइनिंग बनाते हैं, कॉन्सेप्चुअल डिजाइनिंग, मतलब कॉन्सेप्चुअली उसको डायग्रामेटिकली उसका स्ट्रक्चर हम डिफाइन करते हैं कि उसके अंदर ट्रांजैक्शन कैसे परफॉर्म होगा, किस फेज में, डाटाबेस डिजाइनिंग फेज में। तो डाटाबेस डिजाइनिंग फेज में हम क्या-क्या एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं, क्या-क्या टास्क परफॉर्म करते हैं। फर्स्ट तो हम डिजाइन करते हैं उसका एक कॉन्सेप्चुअल स्ट्रक्चर, किसका, डाटाबेस प्रोजेक्ट का। उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट का एक डायग्रामेटिक कॉन्सेप्चुअली उसका एक स्ट्रक्चर डिफाइन करते हैं कि उसके अंदर किस ट्रांजैक्शन के बाद किस ट्रांजैक्शन को करेंगे, किस ट्रांजैक्शन को हम कहां पे करेंगे, इसका एक डायग्राम रिप्रेजेंट कर, रिप्रेजेंटेशन करते हैं। डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन करने के बाद वहां पे हम मेनली ये ध्यान देते हैं कि किस टाइप ऑफ ट्रांजैक्शन हमें कहां पे करना है हमारे डाटाबेस प्रोसेस के अंदर। और जो डायग्राम में हम एक डिजाइन बनाते हैं कि हम किस ट्रांजैक्शन के बाद किस ट्रांजैक्शन को करेंगे, कहां पे किस टाइप का ट्रांजैक्शन करेंगे, जो डायग्राम में हम उसका एक डिजाइन बनाते हैं उसको हम बोलते हैं the process of designing. So designing process में हम क्या करते हैं, डिजाइनिंग प्रोसेस में या फिर डाटाबेस डिजाइनिंग फेज में हम मेनली क्या करते हैं, ये स्पेसिफाई करते हैं कि हमारे डाटाबेस प्रोजेक्ट में किस तरह का ट्रांजैक्शन होगा, कैसे वो ट्रांजैक्शन परफॉर्म होगा, किस ट्रांजैक्शन के बाद किस ट्रांजैक्शन को हम करेंगे, ये सारा चीज हम क्या करते हैं डाटाबेस डिजाइनिंग प्रोसेस में एक डा-, एक डायग्रामेटिक स्ट्रक्चर या फिर एक कॉन्सेप्चुअल स्ट्रक्चर के द्वारा उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, तो फर्स्ट हमने डाटाबेस बनाने का प्लानिंग किया, उसके बाद जो डाटाबेस बनाने के लिए जो जो भी रिक्वायरमेंट्स है हमने उसको एनालिसिस किया, एनालिसिस करके उसको एक डॉक्यूमेंट में रिप्रेजेंट किया, फिर हमने उसका एक डायग्रामेटिक कॉन्सेप्चुअल स्ट्रक्चर बनाया। कॉन्सेप्चुअल स्ट्रक्चर बनाने के बाद नेक्स्ट पेज में हम क्या करेंगे, उसी पर्टिकुलर कॉन्सेप्चुअल स्ट्रक्चर या फिर उसी डाटाबेस स्ट्रक्चर या फिर डिजाइन को बेस करके अभी हम डाटाबेस प्रोग्राम बनाएंगे, डाटाबेस का प्रोग्राम लिखेंगे। तो डाटाबेस का प्रोग्राम लिखने के लिए हमें पहले क्या करना पड़ेगा, एक डीबीएमएस सॉफ्टवेयर को सिलेक्ट करना पड़ेगा कि हम किस तरह के डीबीएमएस सॉफ्टवेयर को सिलेक्ट करके डाटाबेस प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं। ओके, तो हम डीबीएमएस सॉफ्टवेयर सिलेक्ट करते हैं किसको बेस करके, हम एक डीबीएमएस सॉफ्टवेयर सिलेक्ट करते हैं इकोनॉमिकल और टेक्निकल फैक्टर को ध्यान देते हुए। मतलब जिस कस्टमर ने हमें इस डाटाबेस प्रोजेक्ट को बना, बनाने के लिए बोला है, उस पर्टिकुलर कस्टमर ने हमें कितना प्राइस दिया है, प्राइस के हिसाब से, और उस पर्टिकुलर कस्टमर के पास किस तरह का कंप्यूटर है, वो टेक्निकल, वो टेक्नोलॉजी वाले कंप्यूटर को बेस करके हम यूज करते हैं, सिलेक्ट करते हैं डीबीएमएस सॉफ्टवेयर को। जिस डीबीएमएस सॉफ्टवेयर को हम सिलेक्ट करने के बाद यूज करते हैं उसको डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करने के लिए, और डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करते हैं सिलेक्शन ऑफ डीबीएमएस फेज में। तो सिलेक्शन ऑफ डीबीएमएस फेज में हम क्या करते हैं, हमने जो डिजाइन फेज में एक डिजाइन बनाया, उस डिजाइन को बेस करके हम एक डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप करते हैं by selecting a DBMS software. एक डीबीएमएस सॉफ्टवेयर सिलेक्ट करते हैं पहले कस्टमर के फाइनेंशियल और टेक्निकल फैक्टर को ध्यान देते हुए। फाइनेंशियल फैक्टर मतलब इकोनॉमिकल, इकोनॉमिकल फैक्टर मतलब वो हमें कितना पैसा दे रहा है उस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए, और उसके साथ साथ उसके पास किस तरह का कंप्यूटर है। ओके, ये चीजों को ध्यान देते हुए हम सिलेक्ट करते हैं एक डीबीएमएस प्रोजेक्ट, और उसी डीबीएमएस प्रोजेक्ट को हम सिलेक्ट करके उसको यूज करके हम क्या करते हैं, डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करते हैं। ओके, और यहाँ पे वही लिखा है कि हम इस पेज में क्या करते हैं, पहले हम एक स्टोरेज स्ट्रक्चर डिफाइन करते हैं, और मतलब जबकि स्टोरेज स्ट्रक्चर डिफाइन करते हैं और एक्सेस मेथड को डिफाइन करते हैं, इसका मतलब क्या कि हम यहाँ पे डीबीएमएस सॉफ्टवेयर को यूज करते हैं और डीबीएमएस सॉफ्टवेयर को यूज करके हम एक स्टोरेज स्ट्रक्चर बनाते हैं कि मतलब हम एक डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाते हैं इस पेज में, और उसी डाटाबेस प्रोजेक्ट को हम बनाने के बाद फिर हम क्या करते हैं, उस डाटाबेस प्रोजेक्ट को हम अलाउ करते हैं यूजर को यूज करने के लिए। तो यूजर को यूज करने से पहले हम क्या करते हैं इस पेज में, इस पेज का काम यह है कि इस पेज में हम सिलेक्ट करेंगे एक डीबीएमएस सॉफ्टवेयर, और डीबीएमएस सॉफ्टवेयर यूज करने के बाद, सिलेक्ट करने के बाद उस डीबीएमएस सॉफ्टवेयर को यूज करके हम बनाएंगे एक डाटाबेस प्रोजेक्ट। और डाटाबेस प्रोजेक्ट बनाने के बाद अभी हम क्या करेंगे, उस डाटाबेस प्रोजेक्ट, अभी डाटाबेस प्रोजेक्ट हमारा रेडी हो गया। तो डाटाबेस प्रोजेक्ट रेडी होने के बाद नेक्स्ट फेज में हम आते हैं इंप्लीमेंटेशन एंड टेस्टिंग। जिस फेज में हम क्या करते हैं, उस पर्टिकुलर डाटाबेस हमने जो बनाया, वो जो डाटाबेस प्रोजेक्ट हमने बनाया डीबीएमएस सॉफ्टवेयर को यूज करके, उस प्रोजेक्ट को हम इंप्लीमेंट करते हैं या फिर इंस्टॉल करते हैं कस्टमर के कंप्यूटर सिस्टम में। ओके, जिस कस्टमर ने हमें उस डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए बोला था, उस पर्टिकुलर कस्टमर के सिस्टम में हम उस डाटाबेस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करते हैं या फिर इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करने के बाद हम वहां पे टेस्ट करते हैं कि वो प्रोजेक्ट प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं। ओके, प्रॉपरली हमें रिजल्ट प्रोवाइड कर पा रहा है कि नहीं, प्रॉपरली हम उस पर्टिकुलर कंप्यूटर सिस्टम में उस डाटाबेस प्रोजेक्ट को यूज करके टास्क या फिर ऑपरेशन परफॉर्म कर पा रहे हैं कि नहीं, ये सारा चीज हम टेस्ट करते हैं इंस्टॉल करने के बाद इंप्लीमेंटेशन एंड टेस्टिंग फेज में। ओके, समझ आ गया।
तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हमने जैसे कि यहाँ पे देखा डीबीएमएस सिलेक्शन फ़ेज़ के बाद हम क्या करते हैं, जो भी हमने डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप किया है उस डाटाबेस प्रोजेक्ट को हम इंप्लीमेंट करते हैं कैसे, कंप्यूटर सिस्टम में इंस्टॉल करके उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट को। इंस्टॉल करने के बाद वो क्या करता है, हमारे कंप्यूटर सिस्टम का मेमोरी स्पेस रिजर्व करता है। जितना भी मेमोरी स्पेस उसे चाहिए एक पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट को होल्ड करके रखने के लिए हमारे कंप्यूटर सिस्टम में। उसके साथ साथ वो पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट हमारे कंप्यूटर सिस्टम में क्या करता है, data backup and recovery facility provide करता है कि अगर हमने वहाँ पे कोई डाटा स्टोर किया है और हमारा प्रोजेक्ट अगर कोई प्रॉब्लम के कारण डाटा लॉस हो जाता है तो वहाँ पे हम कैसे डाटा को रिकवर कर सकें, ये फैसिलिटी हमें प्रोवाइड करता है कौन, ये फैसिलिटी हमें प्रोवाइड करता है वो डाटाबेस प्रोजेक्ट। ओके, जिस डाटाबेस प्रोजेक्ट को हमने डेवलप करके इंस्टॉल किया है किसमें, यूजर या फिर कस्टमर के कंप्यूटर सिस्टम में। उसको टेस्ट करने के बाद अगर हमारा प्रोग्राम मतलब हमारा डाटाबेस प्रोजेक्ट अगर सही से काम कर रहा है, इसका मतलब हमारा ये फ़ेज़ का काम सक्सेसफुल हुआ। ओके, और इस फ़ेज़ में जब हम एक डाटाबेस प्रोजेक्ट को बनाने के बाद इंस्टॉल करते हैं एक कस्टमर के कंप्यूटर सिस्टम में, उसके साथ साथ हम क्या करते हैं, एक मैनुअल भी प्रोवाइड करते हैं। मैनुअल मतलब क्या, जैसे कि अगर आप कोई टीवी खरीदते हो, फ्रिज खरीदते हो, कोई भी डिवाइस अगर आप खरीदते हो तो उसके साथ आपको एक मैनुअल प्रोवाइड किया जाता है जहाँ पे लिखा गया होता है कि आपको किस डिवाइस को, उस पर्टिकुलर डिवाइस को कैसे यूज करना है। वैसे ही अगर हम एक डाटाबेस प्रोजेक्ट एक कस्टमर को बना के प्रोवाइड करते हैं तो जरूरी नहीं है कि वो कस्टमर को सारा चीज इजीली पहले से पता चल जाए कि ये वाला काम इसको हम इस काम के लिए यूज करते हैं, इसको इस काम के लिए यूज करते हैं। तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, एक मैनुअल प्रोवाइड करते हैं, एक मैनुअल वाला डॉक्यूमेंट बनाते हैं और मैनुअल वाला डॉक्यूमेंट में हम स्पेसिफाई करते हैं उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट के बारे में सारा इंफॉर्मेशन कि इसको यूज करेंगे इस काम के लिए, इसको हम ऐसे यूज कर सकते हैं, इसको इस काम के लिए यहाँ पे ऐसे यूज कर सकते हैं। ये सारा इंफॉर्मेशन हम जो प्रोवाइड करते हैं एक डॉक्यूमेंट में, उस डॉक्यूमेंट को हम बोलते हैं मैनुअल। ओके, तो एक डेवलपर क्या करता है, डाटाबेस प्रोजेक्ट जब डेवलप करता है उसके साथ वो एक मैनुअल भी डेवलप करके प्रोवाइड करता है यूजर को, ताकि उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट को जब कस्टमर यूज कर रहा है तो वहाँ पे अगर उसको कोई प्रॉब्लम फेस हो रहा है तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वहाँ पे हम क्या करते हैं, यूजर को मैनुअल प्रोवाइड करते हैं। यूजर उस मैनुअल से, जैसे कि अगर आप कोई नया डिवाइस खरीदते हो, उस नया डिवाइस के बारे में आपके पास ज्यादा आइडिया है नहीं, तो वहाँ पे अगर आपको मैनुअल प्रोवाइड किया गया है तो आप क्या कर सकते हो, जब आपको प्रॉब्लम अगर होता है तो आप वो मैनुअल देख के उस डिवाइस के बारे में इंफॉर्मेशन गेन करके क्या कर सकते हो, आप उस डिवाइस को यूज कर सकते हो। वैसे ही अगर आप एक डाटाबेस प्रोजेक्ट यूज कर रहे हो अपने डिवाइस में, जो कि डेवलपर ने आपको डेवलप करके प्रोवाइड किया है, वहाँ पे अगर आपको डाटाबेस प्रोजेक्ट यूज करने में कोई दिक्कत आती है तो वहाँ पे अगर आपको मैनुअल प्रोवाइड किया गया है, उस मैनुअल से आप उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके इजीली क्या कर सकते हो, उस डाटाबेस प्रोजेक्ट को यूज कर सकते हो। तो इंप्लीमेंटेशन एंड टेस्टिंग फ़ेज़ में हमने सॉफ्टवेयर को या फिर डाटाबेस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट किया, टेस्ट किया, टेस्ट करने के बाद अगर सही से काम कर रहा है उसके बाद हमने उसको प्रोवाइड किया कस्टमर को अपने कंप्यूटर सिस्टम में यूज करने के लिए।
उसके बाद आता है नेक्स्ट फ़ेज़, लास्ट फ़ेज़, जिस फ़ेज़ का नाम है ऑपरेशनल मेंटेनेंस फ़ेज़। तो ऑपरेशनल मेंटेनेंस फ़ेज़ आता है इंप्लीमेंटेशन फ़ेज़ के बाद। इंप्लीमेंटेशन फ़ेज़ में हम एक कंप्यूटर सिस्टम में, कस्टमर के कंप्यूटर सिस्टम में इंप्लीमेंट करते हैं उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट को, जिस डाटाबेस प्रोजेक्ट को हमने हमें बनाने के लिए बोला था किसने, कस्टमर ने। तो कस्टमर के कंप्यूटर में उस डाटाबेस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करने के बाद कस्टमर इजीली क्या कर पाता है, उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट को यूज़ करके अपने कंप्यूटर सिस्टम में टास्क या फिर ऑपरेशन परफॉर्म कर पाता है। तो फॉर सपोज़ डाटाबेस प्रोजेक्ट को यूज़ करके टास्क या फिर ऑपरेशन परफॉर्म करते वक्त वहाँ पे अगर कुछ प्रॉब्लम्स आते हैं, ओके, या फिर उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट में अगर कस्टमर और कुछ चेंजेस करना चाहता है, कुछ मॉडिफिकेशन करना चाहता है, तो जिस फ़ेज़ में हम मॉडिफिकेशन करते हैं उस पर्टिकुलर डाटाबेस प्रोजेक्ट में, उस फ़ेज़ को हम बोलते हैं ऑपरेशनल मेंटेनेंस फ़ेज़। ओके, जिस फ़ेज़ में उस पर्टिकुलर डाटाबेस में अगर कुछ चेंजेस करना है, जैसे कि आपने ऑलरेडी घर बना लिया है, घर बनाने के बाद वहाँ पे अगर आप कुछ एक्स्ट्रा रूम बनाना चाहते हो उसके अंदर कहीं पे और, या फिर कोई छोटा सा अगर एक आप अलग से एक छोटा सा रूम बनाना चाहते हो और कुछ थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना चाहते हो अपने घर पे, ओके, पहले आपने अलग सा कलर लगाया था, बाद में अलग सा कलर लगाना चाहते हो घर के अंदर, तो अगर कुछ भी चेंजेस अगर आप करना चाहते हो एक घर बनाने के बाद या फिर एक डाटाबेस प्रोजेक्ट बनाने के बाद, तो उसका मतलब क्या कि हम हमारे घर को और थोड़ा मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं। तो मॉडिफिकेशन हम जो हमारे घर पे या फिर डाटाबेस प्रोजेक्ट में करते हैं, वो जिस फ़ेज़ में होता है, जिस स्टेप में होता है, उस स्टेप को हम बोलते हैं ऑपरेशनल मेंटेनेंस फ़ेज़ या फिर ऑपरेशनल मेंटेनेंस स्टेप। तो ये थे कुछ डिफरेंट स्टेप्स जिन स्टेप्स को हम यूज़ करते हैं क्या करने के लिए, जिन स्टेप्स को हम यूज़ करते हैं एक डाटाबेस प्रोजेक्ट को डेवलप करने के लिए। तो वैसे ही अगर हम एक डाटाबेस प्रोजेक्ट बना चुके हैं, कस्टमर को प्रोवाइड कर चुके हैं, उसके बाद अगर कस्टमर डाटाबेस प्रोजेक्ट में कुछ चेंजेस करना चाहता है तो चेंजेस कर सकता है ऑपरेशनल मेंटेनेंस फ़ेज़ में। चेंजेस जैसे कि अगर कुछ नया फ़ील्ड ऐड करना चाहता है डाटाबेस टेबल में, अगर पहले से कोई टेबल है उसको मॉडिफाई करना चाहता है, या फिर कोई पर्टिकुलर एक फ़ील्ड डिलीट करना चाहता है कोई डाटाबेस टेबल से, तो ऐसे कुछ भी चेंजेस अगर परफॉर्म करना चाहते हैं डाटाबेस में, डाटाबेस प्रोजेक्ट में, तो उसको हम चेंज कर सकते हैं ऑपरेशनल मेंटेनेंस फ़ेज़ में। ओके, जिसके वजह से क्या होता है, हमारे डाटाबेस प्रोजेक्ट का ऑप्टिमाइजेशन या फिर परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज होता है, इंक्रीज होता है, बेटर होता है। ओके, तो समझ आ गया कि DDLC क्या है, DDLC हम क्यों यूज करते हैं, DDLC में डिफरेंट टाइप ऑफ़ स्टेप्स क्या है, किस स्टेप के बाद किस स्टेप को हम यूज करके कैसे एक सिंपल डाटाबेस प्रोजेक्ट डेवलप कर सकते हैं DDLC के द्वारा, जिसके बारे में आज हमने डिस्कस किया। तो आज का ये टॉपिक यहाँ पे हमारा खत्म होता है। तो नेक्स्ट क्लास में हम शुरू करेंगे और कुछ टॉपिक्स के बारे में और कुछ चैप्टर्स के बारे में। आज के लिए इतना ही। Thank you.